जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं, गैस टरबाइन अनुसंधान संस्थान की तरफ से जारी किया गया, जिसका डेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा 24 फरवरी 2023 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें आईटीआई डिग्री डिप्लोमा के छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देते हैं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, किन ट्रेडों को यहाँ पर मौका दिया जा रहा है और कब से फॉर्म भरा जाना है और इसका लास्ट डेट क्या है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। और आईटीआई या डिग्री डिप्लोमा के छात्र हैं, आपको भर्ती से संबंधित जानकारी चाहिए, इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइए और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन क्लिक कर लें। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे ग्रेजुएशन छात्रों के लिए, क्योंकि इसमें जो क्वालिफिकेशन रखा गया वो इंजीनियरिंग रखा गया, जो कि ग्रेजुएट नॉन इंजीनियरिंग भी फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जो छात्र बीएससी या बीकॉम या बीए, बीसीए या बीबीए या डिप्लोमा या आईटीआई धारक है। नीचे आप आइए साथियों, तो यहाँ पर ग्रेजुएशन अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर मैकेनिकल प्रोडक्शन और यहाँ पर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के अंतर्गत टोटल 30 यहाँ पर वैकेंसी खाली है, जिसमें एज यहाँ पर रखा गया 18 वर्ष मिनिमम और मैक्सिमम जो एज रखा गया वो यहाँ पर कैटेगरी वाइज दिखाया गया कि जो छात्र जनरल के अंतर्गत आ रहे हैं उनका मैक्सिमम 27 होना चाहिए और ओबीसी के लिए यहाँ पर 30 होना चाहिए, एससी एसटी वालों के लिए 32 होना चाहिए और पीडब्ल्यूडी के अंतर्गत जो छात्र आ रहे हैं उनके लिए यहाँ पर 27 होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हैं क्या रखा गया, आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए यहाँ पर आपका मांगा गया डिग्री, जो कि किसी भी यूनिवर्सिटी से या आप इंस्टीट्यूट से कंप्लीट कर रखे हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद और भी आपको सीट देखने को मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पर आपको एग्रीकल्चरल देखने को मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स देखने को मिल जाता है, इलेक्ट्रिकल देखने को मिल जाती है, कम्युनिकेशन, और यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्निकॉम भी देखने को मिल जाती है। तो जिस भी सीट पर आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, ग्रेजुएशन का वाले हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर दिया गया डिप्लोमा छात्रों के लिए और यहाँ पर ग्रेजुएशन वालों के लिए, तो इनमें यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रखा गया ये ग्रेजुएशन पे रखा गया, जिसमें बीकॉम और बीएससी वाले फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका जो रखा गया वो आपका बीए बीएससी वाले फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। टोटल आपको यहाँ पर सीट भी देखने को मिल जाती है, बीकॉम के लिए 10 सीट है और बीएससी वालों के लिए यहाँ पर 5 सीट देखने को मिल जाती है। नीचे आप आइए साथ ही स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर और भी डिप्लोमा छात्रों के लिए भर्ती देखने को मिल जाती है। मैकेनिकल के अंतर्गत प्रोडक्शन और टूल एंड डाई डिजाइन के अंतर्गत इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के अंतर्गत बहुत सारी सीट आपको देखने को मिल जाती है। नीचे आप आइए साथियों, तो यहाँ पर आईटीआई छात्रों के लिए भी जानकारी निकल के आ रही है। जो छात्र मशीनिस्ट से आईटीआई किए हैं या फीटर से या टर्नर ट्रेड से या इलेक्ट्रीशियन से या वेल्डर ट्रेड से या सीट मेटल वर्कर से या computer operator and programming assistant COPA से, वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बशर्ते यहाँ पर देख लीजिएगा, सीटें जो यहाँ पर दर्शाई गई है थोड़ा सा कम ही आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि ये जो भर्ती निकल के आ रही है इसमें बहुत ही कम सीट आपको देखने को मिल रही है। यदि इसमें एज की बात किया जाए तो एज जो इसमें आपका मिनिमम रखा गया अठारह वर्ष रखा गया है और मैक्सिमम जो एज रखा गया है वो यहाँ पर कैटेगरी वाइज उन्होंने जानकारी दे रखी है कि जो छात्र जनरल के अंतर्गत आ रहे हैं उनके लिए सत्ताईस है, ओबीसी के लिए तीस है, एस सी वालों के लिए बत्तीस है और पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पर सैंतीस वर्ष रखा गया है। जिसमें क्वालिफिकेशन जो साथियों यहाँ पर रखा गया है उसमें आपका आईटीआई का सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। यदि आपने एनसीवीटी से या एससीवीटी से आईटीआई कर रखा है इन ट्रेडों से, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आइए स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर टोटल सीट काउंट करके दिखाया गया है। टोटल यहाँ पर सभी ट्रेडों को मिलाकर टोटल 25 सीट खाली है जिसमें आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको इसके बारे में कुछ अदर भी जानकारी दी गई है जिसको आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा, अन्यथा आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाइएगा, कोई यहाँ पर खास इन्होंने जानकारी नहीं दी है। इसके बाद एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इसमें वही कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे जिनके मार्कशीट पे रेगुलर लिखा है। तो यदि आपके यहाँ पर देख लीजिएगा मार्कशीट पे यदि रेगुलर लिखा है तो आप फॉर्म भरने के एलिजिबल है, आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। नीचे आप आइए साथियों स्क्रॉल करते हुए तो इसमें आपको बताया गया स्टिपेंड आपको कितना दिया जाएगा, अर्थात यदि आपका इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो वितिका जिसको बोला जाता है, इंग्लिश में इसको स्टिपेंड बोला जाता है, तो इसमें जो आपको दिया जाएगा ग्रेजुएशन वालों के लिए 9000 पर मंथ है, डिप्लोमा के लिए यहाँ पर 8000 है और आईटीआई के लिए यहाँ पर 7000 पर मंथ रखा गया है। जिसमें आपको यहाँ पर जो देखने को मिल जाता है नॉन इंजीनियरिंग के लिए अलग देखने को मिल जाता है। नॉन इंजीनियरिंग के अंतर्गत यदि आप ग्रेजुएशन, अप्रेंटिसशिप, बीकॉम, बीएससी या बीए या बीसीए या बीबीए कंप्लीट किए हैं तो आपको 9000 पर मंथ यहाँ पर देने की बात कही गई है। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर मेडिकल फिटनेस के बारे में कहा गया है, तो जो भी यहाँ पर मेडिकल फिटनेस का है वो आप इसको बनवा लीजिएगा, ये काफ़ी अच्छा रहेगा। फिलहाल ये फॉर्म भरते समय आपको इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब आप इसका जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तब आपको इसकी ज़रूरत पड़ती है, तो आप पहले से बनवा लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में इन्होंने बताया है, तो इसमें जो आपका सिलेक्शन होने वाला है इसमें किसी भी तरह का ये जानकारी नहीं दिया गया है कि इसमें आपका एग्जाम होगा, लेकिन ये जानकारी इन्होंने साफ तौर पे कहा है ये मेरिट पे होगा और इसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, उसके बाद आप इसमें सिलेक्शन पा पाएंगे। नीचे आप आएंगे तो कैसे अप्लाई करना है फॉर्म को, इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो ये जो आपका फॉर्म अप्लाई किया जाएगा इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है D R D O dot G O V dot in, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से फॉर्म को अप्लाई किया जाएगा और इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब यहाँ पर बात करते हैं कब से ये आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ है और कब तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है और ये जो फॉर्म है आपका 24 मार्च 2023 तक फॉर्म भरा जाएगा। तो जो भी छात्र यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं आप यहाँ पर 24 मार्च 2023 से पहले फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा। और यहाँ पर जो देख सकते हैं जो इसका डेट रखा गया एग्जाम का, जो रिटन टेस्ट कराया जाएगा वो 11 अप्रैल 2023 को कराया जाएगा। बाकी जो यहाँ पर ज्वाइनिंग डेट है वो 17 अप्रैल है और यहाँ पर जो आपका शॉर्ट लिस्टेड जारी किया जाएगा वो 20 अप्रैल है। और यहाँ पर बहुत सारे इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो जानकारी दे रखा है वो अलग-अलग यहाँ पर दे रखा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जो भी छात्र फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर लीजिएगा और कोई भी आपको अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा।